ओला इलेक्ट्रिक ने एस एक एक्स रेंज इलेक्ट्रिक स्कूटर के लॉन्च के साथ अपने प्रोडक्ट रेंज का विस्तार कर दिया है। कंपनी ने एस एक एक्स रेंज को तीन वेरिएंट एक्स एक एक्स, एस एक एक्स तथा एस एक एक्स में लॉन्च किया है। इसके साथ ही ओला इलेक्ट्रिक ने मौजूदा पोर्टफोलियो को भी अपडेट कर दिया है। कंपनी ने अपने एस एक प्रो मॉडल को अपडेट कर दिया है और इसे नए जनरेशन प्लेटफॉर्म के साथ लाया है। एस एक एयर को मिलाकर अब कंपनी कुल पाँच वेरिएंट की बिक्री कर रही है। ओला एस एक प्रो की कीमत एक लाख सैंतालीस हजार चार सौ निन्यानवे रुपये, ओला एस एक एक्स की कीमत निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एस एक एक्स की कीमत नवासी हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये तथा एस एक एक्स की कीमत उन्यासी हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है। इक्कीस अगस्त के बाद इनकी कीमत दस हजार रुपये बढ़ जाएंगी। ओला इलेक्ट्रिक ने सभी इलेक्ट्रिक स्कूटर की बुकिंग आज से शुरू कर दी है। एस एक एक्स की डिलीवरी सितंबर के अंत से, एस एक एक्स के दोनों वेरिएंट की डिलीवरी दिसंबर तथा ओला एस एक प्रो की डिलीवरी सितंबर के मध्य से शुरू की जाएगी। नए प्लेटफॉर्म के साथ एस एक प्रो में 11 किलोवाट का मोटर दिया गया है। अब इसकी रेंज एक सौ इक्यासी किलोमीटर से बढ़कर एक सौ पचानवे किलोमीटर हो गई है। इसकी टॉप स्पीड अब 120 किलोमीटर घंटा हो गई है तथा यह अब सिर्फ 2.2 सेकंड में शून्य माइनस चालीस किलोमीटर घंटा की गति प्राप्त कर लेती है। ओला एस एक एक्स की बात करें तो यह 6 किलोवाट का पावर जनरेट करता है। कंपनी का दावा है कि यह इलेक्ट्रिक स्कूटर एक सौ इक्यावन किलोमीटर का रेंज प्रदान करता है तथा इसकी टॉप स्पीड 90 किलोमीटर घंटा है। यह सिर्फ 3.3 सेकंड में शून्य माइनस चालीस किलोमीटर घंटा की गति प्राप्त कर लेती है। वहीं ओला इलेक्ट्रिक ने बताया कि कंपनी की एस एक एयर की बुकिंग पचास हजार के पार हो गई है। इसके साथ ही ओला इलेक्ट्रिक ने अपने आगामी इलेक्ट्रिक बाइक का प्रदर्शन भी किया, जिन्हें भविष्य में लॉन्च किया जाएगा।